अब आप लोग जुडीश्री के स्टूडेंस हैं इस आप लोगों के लिए बैर आक्ट रीड करना कितना जादा ज़रूरी है इसकी हम एक एक प्रोवीजिन को पढ़ें और उसे कनेक करने की कोशिश करें समझने की कोशिश करें कि हर एक वर्ड का क्या मतलब है हर एक वर्ड का क्या रेलेवेंस है इन यॉर सोगा तो सबसे पहले हमारे पास टाइटल है अब यहां पर मेंशन है इस इन आक्ट तू डिफाइन अन अमेंड दे लॉर रिलेटिंग तू सेल आफ गुद्स अब आप जब भी कोई आक्ट खोलेंगे तो उसमें आपको यूजवली ऐसे कुछ टर्म्स देखने को मिलेंगे डिफाइनिंग अमेंडिंग इसे अलग-अलग वर्ड आपको देखने को मिलेंगे तो बहुत ज़रूरी ये समझना कि इन शब्दों का क्या मतलब है ती सेल आफ गुद्स आक्ट जो है पहले आपको अलग से नहीं गिवन था कॉंट्राक्ट आक्ट के अंदर गिवन था ओवर पीरियड ऑफ टाइम एक नीड फील हुई कि आपके जैसे जैसे इंडस्ट्रिलाइजेशन बढ़ा वैसे वैसे एक नीड फील हुई कि हमारे पास एक सेपरेट लौ होना चाहिए सेल ऑफ गुद्स का तो इसी लिए कॉंट्राक्ट में से ये प्रोविजन निकाल के यहां पे रखे गई राइट देखो डिफाइन होता है कि सिंपली आप उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी चीज़े हैं वो आप डिफाइन कर रहो अपने लौ के अंदर ठीक है उन चीजों के उबर प्रोविजन लेकर आ रहो आप अपने लौ के अंदर तो डिफाइनिंग अंदर जो प्रोविजन पहले से कॉंट्राक्ट में थी उन्हें हमने थोड़ा सा चेंज कर आ हैं अमेंडमेंट उसके अंदर लेकर आएं और हमने अलग से उसके लिए लौ बना दिया है तो वी हाफ डिफाइनिंग अन अमेंडिंग अक्ट ऐसे ही कंसोलीडेटिंग अगर अब इसके अलावा आपको किसी और लौ में नहीं देखना पड़ेगा कोई उस टॉपिक से रिलेटिट किसी चीज को बट स्टिल हम लोग जब कंसोलीडेट कर रहें काक्ट को तो उसे एक्जॉस्ट बनाने की कोशिश करते हैं कि उसके अंदर हर एक चीज जो है आपकी में सब्सक्राइब कर रहा है शॉर्ट टाइटल एक्सेंटन कमेंस्मेंट की तो इस आक्ट में भी कॉल्ड सेल ऑफ गुद्सक्राइब कर दिया गया है आपका जमुन कश्मीरे के एक्सेप्शन था जो कि आफ्टर ट्वनी नाइंटीन रिमूव हो चुका है और इचल कम इंट सब्सक्राइब कर देफिनेशन क्लॉस के हिसाब से ही हम अपने अक्ट के अंदर जो राइट्स है लाइबिलिटीज है लिबर्टीज है वो डिफाइन कर पाते हैं आपका डिफिनेशन क्लॉस जो है वो आपको एक सेट बाउंड देता है जिसके अंदर रहके हमारा लॉवर्क करेगा ठीक है सबसे पहले हमारे पास हम डिफाइन कर रहे हैं बायर को बायर हमने सिंपली कहा कि कोई भी ऐसा व्यक्ति है और अग्रीज टू बायज गुर्ड कोई भी व्यक्ति जो कि या तो खर खरीद रहा है या खरीदने के लिए अगरी कर रहा है वो आपका बायर कहलाएगा सोगा के अंडर ऐसे ही आपके डिलिवरी की बात हो रही है डिलिवरी आप वॉल्यूंटेरिली ट्रांसफर कर रहे हो पोजेशन एक परसन से दूसरे परसन को अब यहां पे हमने डिलिवरी को exactly define नहीं कहा हमने bound रखा delivery के लिए कि आपकी delivery क्या होगी तो हमने कहा कि जहां पर भी आप voluntarily अपनी इच्छा से transfer कर रहे हो कि इस चीज को possession को transfer कर रहे हो वहां पर आपका delivery हम इसे कहेंगे तो अब possession transfer करें बिना delivery हो सकती है नहीं ठीक है तो आपके ये अलग-अलग चीजें आ जाती हैं इस section के अंतरगत हम लोगों के पास तीन तरह की delivery है एक तो आपने समान लेकर किसी और को पकड़ा दिया यह एक प्रकार के delivery हो गई दूसरी डिलिवरी ऐसी हो सकती है जहां पर constructive delivery है ठीक है आपने अभी constructive delivery करी है मतलब समान जो है आपके बायर के हाथ में नहीं आया है बट इस बिन constructed as such की possession उसके पास है तीसरा हमारे पास है symbolic delivery symbolic delivery के अंदर क्या होता है कि आप पूरा का पूरा समान उठा कि किसी को दे नहीं सकते हैं ठीक है तो आप उसका कोई symbol देते हैं कोई चीज दिखाने के लिए कि हाँ अभी यह चीज आपको मिल गई है if you guys have seen that game of thrones so आपने देखा को उसमें when the queen was buying all the slaves she got some staff in her hand ठीक है एक staff उन्हें मिला था to symbolize that now the goods have been delivered to her now she is in possession of the goods ठीक है ऐसे ही अगर मान लीजा आप को शिप खरीतने को एरप्लेन खरीतने हैं तो आपको घर पे तो देने आ नहीं सकते वह तो वहां पर आपको की दी जाती है ठीक है की दी जाएगी उसकी या उसके papers को दे जाएंगे कोई symbol दिया जाएगा कि कुए देन वी से की आपके कौन से गुट्स हैं जो की डेलेव password के अंबर डेले बर श्टेट क्या है तो हम है काद डेलेवरेबर स्टेट के अंदर आपके गुट थक होते हैं जब जो buyer है, he would under the contract be bound to take delivery of them. आपके goods अगर ready हैं, आपने वो खरीद लिये, अब buyer जो है under the contract bound है कि वो delivery ले इन सभी goods की. This is very important that your buyer is bound under this law to take delivery of the goods. ठीक है, उन goods को हम deliverable state में मानते हैं, उन goods को हम कहते हैं कि these are in deliverable state. Then we have the next definition, document of title to goods. अब ये document of title to goods क्या हुआ? यहाँ पर हमने कहा, document of title of goods is going to include what? सबसे पहले तो कोई bill of landing हो, कोई dock warrant हो, कोई warehouse keeper का certificate हो, कोई warfinger का certificate हो, railway के receipt हो, आपका कोई multimodal transport document हो, आपका कोई warrant हो, या order हो for the delivery of goods, या फिर any other document, जो की ordinary course of business में आपका इस्तमाल होता है, किस चीज के लिए as a proof of possession, या control of goods, या authorize कर रहा है, परपोर्ट कर रहा है, तो authorize, ये सारी चीजें, जो दिखा रहा है, ठीक है? कोई भी ऐसा document जो यहां mention नहीं है, पर ordinary course of business के अंदर, वो document is like a proof of possession, या फिर proof of control of goods, या फिर proof of authority है आपके पास, कि आप जो है, इन goods के साथ, जो चाहे कर सकते हैं, ठीक है, इनको जैसे भी चाहें, वैसे रख सकते हैं, इस चीज का अगर proof है, तो वहां हम कहते हैं, कि आपका ordinary course of business में, क्योंकि ये proof है, तो वहां पे वो document of title to goods बन जाएगा, ठीक है? Now this can be done either by endorsement और by actual delivery, जहां पे possessor of the document जो है, वो transfer करेगा या receive करेगा goods जो की represent किये गए हैं, ठीक है? तो दुबारा हम लोग एक बार document of title to goods देखते हैं, बिकाज इस लेंदी section, तो हमने कहा, document of title to goods में आपके bill of landing है, doc warrant है, warehouse keeper का certificate है, वार फिंगर का certificate है, railway receipt है, या कोई multi-modal transport document है, या कोई warrant है, या order है, ठीक है, delivery of goods के लिए, या फिर आपका कोई ऐसा document है, जो की ordinary course of business में, as a proof of possession, या proof of control of goods, या proof of authorizing or purporting to authorize the goods, जो है, वो है, और ये चीज़ हम कैसे करते हैं, ये हम करते हैं, इधर by endorsement और by delivery, जहांपे, possessor of the document, जिसके पास ये document होता है, जिसके नाम में document होता है, उसे या तो transfer करना होता है, या receive करने होते हैं, goods, जो की represent किये गए हैं, next हमारे पास to class 5 में है, fault, fault means any wrongful act or default, कोई भी अगर आप act कर रहे हो, जो की गलत है, अब यहां पे wrongful act क्या होगा, क्या ने, उसके लिए आप सोच सकते हैं, एक तो हमारे पास option है, कि हम लोग wrongful act क्या हो सकता है, उसका एक general meaning देखें, ठीक है, जेनरल मीनिंग के साथ साथ एक जो moral values के साथ attach है, वो देख सकते हैं, otherwise आपके अगर किसी act में यह explained है, तो वहां पे हम wrongful act देख सकते हैं, कि किस तरह का act आपका wrongful act जो है, वो कहलाएगा, तो अगर कोई भी wrongful act किया जाता है, या फिर कोई default की जाती है, तो वहां हम कहते हैं कि fault है, इसे गुद्स हैं, जो आपके deliverable state में नहीं है, meaning कि आपका जब एक sale of goods का contract sign हो जाएगा, तो वहां पर उसके बाद आपके वो goods या तो manufacture होंगे या produce होंगे या acquire किये जाएंगे by the seller, ठीक है, तो आपका contract of sale होने के बाद seller जो है उन goods को या तो बनाएगा, produce करेगा या फिर acquire करेगा कहीं और से, उन goods को हम future goods कहते हैं, ऐसे हमारे पास अब goods की definition है, goods जो है आपके हर तरहा की movable property है, अब यह चीज बहुत जरूरी है कि sale of good act के अंदर हम सिर्फ movable property की बात करते हैं, आपकी immovable property के लिए हमारे पास transfer of property act है, टी-पी-ए जहां पर हम immovable property की बात कर रहे हैं, जहां पर movable property की sale की बात है, वहां पर हम सोगा के अंदर जाते हैं, तो immovable property आपकी इसके अंदर नहीं आएगी, only movable property आपकी इसके अंदर आएगी, this is important, तो कोई भी movable property other than actionable claim and money, मतलब actionable claim और money को हम good मान के बेच नहीं सकते हैं, सोगा के अंदर, ठीक है, यह चीज आपके exception है, goods के, तो आपका actionable claims और money को छोड़के कोई भी movable property हो, चाहे वो आपके stock and shares हो, growing crops हो, grass हो, things attached to or forming part of the land हो, जिने, sales से पहले आपका जो है, agree किया गया है कि severe कर दिया जाएगा, ठीक है, तो again यहाँ पर हमारे पास stocks and shares, आपके goods कहलाएंगे, सोगा के अंदर आप इन्हें बेच खरीच सकते हैं, दूसरा आपका TPA के अंदर भी हमने पढ़ा है कि immovable property क्या होती है, तो वहाँ आप लोगोंने पढ़ा होगा कि immovable property जो है, ऐसी property है, जिसमें growing crops, grass, things attached to earth, जो कि severe हो गए हैं, वो नहीं आते हैं, चीक हैं, तो यहाँ पर वो आ जाएंगे, movable है वो property, तो आपका growing crop, grass and things attached to or forming part of the land, जिने हम sale से पहले या under the contract of sale, severe कर देंगे, वो चीजें आपकी movable property का part बन जाएंगी, meaning कि सोगा के अंदर section 2 clause 7 के अंदर वो goods कहलाएंगी, ठीक है, अब आपका 2 clause 8 बात कर रहा है, insolvent की, insolvent कौन है, अगर किसी व्यक्ति को कहा गया है, कि वो insolvent है, तो वो अपनी debts जो है, वो ordinary course of business के अंदर पे नहीं कर रहा है, या नहीं कर सकता है, जब वो debts due हो गई है, या उसने आपका कोई act of insolvency चाहे करा हो, चाहे ना करा हो, ठीक है, आपकी जो भी debts है, वो आपने पे करना बंद कर दी है, ordinary course of business के अंदर, या फिर आप पे नहीं कर पाओगे, जब वो due होंगी, तो दो चीज़ें हैं, एक तो है कि अभी आपने पे क करना बंद कर दी है, ordinary course of business में आपने debts अपने जो भी कर्स थे, वो उनके लिए पेमेंट करना बंद कर दी है, या फिर आपने अभी बंद नहीं कर दी है, बट जब वो debt due होगी, अभी due नहीं हुई है, जब due होगी, तब आप पे नहीं कर पाओगे, तो ऐसे व्यक्ति को हम ins insolvent कहते हैं, चाए उसने कोई act of insolvency करा हो या ना करा हो, फिर हमारे पास आ जाता है, two clause nine के अंदर, mercantile agent, mercantile agent जो है, ऐसा व्यक्ति है, जिसे customary course of business के अंदर, अभी तक हमने course of business पढ़ा था, customary course of business के अंदर, ऐसा agent जिसे authority है, किस चीज की, या तो वो goods को बेच सकता है, या उसे consign कर सकता है, for the purpose of sale, या goods को खरीद सकता है, या फिर money raise कर सकता है, on the security of goods, ठीक है, तो mercantile agent जो है, वो customary course of business के अंदर, यहाँ पे आपका एक custom की तरह ये चीज़ होती आ रही है, customary course of business, आपका ये important है, customary course of business के अंदर, उसके पास authority है, किस चीज की, goods या तो वो बेच दे, या consign कर दे, बेचने के लिए, या वो goods खरीद ले, ठीक है, या फिर, वो इन goods के ओपर, money जो है, raise करे, security of the goods के ओपर, money raise करे, इसे हम कहेंगे, ऐसा व्यक्ति, जो ये चार में से कोई action कर रहा है, ऐसे व्यक्ति को हम कहेंगे, कि वो एक mercantile agent है, next हमारे पास to class 10 में price की definition है, which is any money consideration for sale of goods, अब यहां पे हमने simply consideration नहीं बोला है, otherwise हमें contract act का consideration देखना होता, यहां पे हमने specifically money consideration बोला है, whenever we are going to be confused about this word consideration, जब भी हमारे पास कोई कि ऐसा situation आएगा, जहां पे हम समझ नहीं पा रहे हैं, कि is it a consideration or not, वहां पे हम लोग contract act के अंदर देख सकते हैं, is it falling under the definition of consideration and it has to be necessarily a money consideration, ताकि हम कह सके कि sale of goods act के अंदर यह price है, next definition है, हमारे पास property, अब property क्या होती है, तो property में हमने देखा कि कोई भी general property है in goods और merely कोई special property नहीं है, अगे in a very vague definition, property आपकी कोई भी general property in goods है और कोई special property नहीं है, quality of goods की बात करें, तो उनकी state क्या है, condition क्या है, उसे हम quality बोलते हैं, let's say आपने चीनी घरी दी, और वो चीनी जब आपको मिली तो वो पानी में पूरी भीगी हुई थी, तो उसकी state, उसकी condition सही नहीं है, ठीक है, वो आपके किसी काम की नहीं है, वो पानी से पूरी भीगी हुई है, तो वो lose भी हो रहा है आपका, अगर लेट से किसी बोरी के अंदर था, वहाँ पर भी absorb हो रहा है, तो यहाँ पर state और condition सही नहीं है, मेरे good की, तो मैं कहूंगे quality जो है, वो सही नहीं है, हर बार quality का मतलब यह नहीं होगा, कि वो pure है, नहीं है, ठीक है, यही quality नहीं माने जाएगी, आपके goods किस condition में है, कि state में आपको मिल रहे है, वो यही quality of goods ही माना जाएगा, next we have seller कौन है, now seller just like buyer की क्या definition दी, जो buy कर रहा है या agree कर रहा है, ऐसे ही seller जो है वो या तो बेचने के लिए, बेच रहा है, या फिर बेचने के लिए agree कर रहा है, that is your seller under 2 clause 13, then we have 2 clause 14 जो की बात कर रहा है, specified goods की, अब specified goods क्या है, specified goods आपके ऐसे goods हैं जो की identified हैं, और contract of sale के time पर agreed upon है, ठीक है, उन goods को हम specific goods कहते हैं, जब हमारा contract of sale हो रहा था, तो मैंने कहा कि ये चीनी 10 kg मुझे चाहिए, ये आटा 20 kg मुझे चाहिए, ये चावल 10 kg मुझे चाहिए, ये goods identified भी हैं और agreed upon है at the time of contract of sale, इसलिए हम कहेंगे कि ये specified goods आपके हैं, अब 2 clause 15 कह रहा है, जब भी इस act के अंदर कोई भी ऐसा word यूज होगा, जो की इस act के अंदर defined नहीं है, तो वहाँ पर हम Indian contract act 1872 को देखेंगे, to know कि उस word का क्या meaning है, हम contract act देखेंगे, ICA देखेंगे, to see the meaning attached to, और assigned to this word, तो this is what your 2 clause 15 is saying, then we have section 3, जो की बात कर रहा है, application of provisions of act 9 of 1872, तो यहाँ पर कहा गया है कि जो भी unrepealed provisions है, ICA की, अगर वो inconsistent नहीं है, इस act के साथ तो apply करेंगी, आपकी ICA की कोई provision अगर सोगा के साथ inconsistent नहीं है, सोगा की किसी provision को overrule नहीं कर रही है, तो वहाँ पर यह provision apply करेंगी, now here somehow एक ऐसी situation बन रही है, जहाँ पर ICA आपका एक general जो है, जो है generic act बन गया है, और सोगा एक special act बन गया है, तो वी already know कि कोई सी भी general act के ओपर special act जो है वो prevail करता है, similarly, सोगा जो है ICA की provisions के ओपर prevail करेगा और जहाँ पर यह provisions inconsistent नहीं है, we will harmoniously construct these provisions of both these acts. अब बात करते हैं chapter 2 की, chapter 2 is talking about formation of the contract, तो अब contract of sale क्या है, तो आपका section 4 बात कर रहा है, sale and agreement to sell की, दोनों के बीच में difference क्या है, sale और agreement to sell आपका, देखो, sale कह रहा है, contract of sale of goods जो है, क्या है एक ऐसा contract है, जहाँ पे seller जो है, वो या तो transfer कर रहा है, या agree कर रहा है, to transfer the property in goods to the buyer for a price, ठीक है, एक contract जहाँ पे seller या तो transfer कर रहा है, या agree to transfer कर रहा है, क्या चीज़, goods आपके, किसको, buyer को for a price, ठीक है, यह इसके essentials है, there may be a contract of sale between one part owner and other, अब यह एक extra provision है, यहाँ पे कि मान लीजे कि एक business के अंदर दो लोग है, a and b, ठीक है, दोनों partners हैं, और c जो है, वो part owner, मतलब सिर्फ b के साथ अगर contract कर लेता है, sale of goods का, तो वो भी आपका valid एक contract होगा, अंडर्स होगा, part owner के साथ भी आप कर सकते हो, यह contract, तो आपका again, sale and agreement to sell के अंदर, clause one कह रहा है, कोई भी आपका अगर contract है, जहां पर seller आपका transfer कर रहा है, यह agree to transfer कर रहा है प्रॉपरटी, जो आपकी जो भी property है, उसको agree to sell कर रहा है, या फिर, sorry, transfer कर रहा है, या agree to transfer कर रहा है, buyer को for a price, तो contract है, seller बेच रहा है, किसको buyer को for a price ये तीन इसके essentials हैं इस section के second clause कह रहा है contract of sale जो है वो या तो absolute हो सकता है यह conditional हो सकता है अब आपके absolute contract जो है वो normal आपका जो goods को खरीदने बेचने के लिए contract होगा वो आपका वो आपका एक जहां पर आपका एसा कॉंट्राक्ट है जहां पर आपसल्यूट टर्म्स के अंदर लिखा हुआ है कि सो एंड सो होगा मतलब सेलर जो है सो एंड सो चीज बेचेगा बायर को पर दिस प्राइज यह आपका आपसल्यूट कॉंट्राक्ट है यहां पर आपसल्यूट टर्म्स आपकी लिखी हुए हैं कंडिशनल कॉंट्राक्ट के अंदर कुछ कंडिशन होती है जो आपको सेल जो है कंपलीट होने से पहले या उसके बाद पूरी करनी होती है अगर आप यह कंडिशन नहीं मरा करते तो आपका कोंड्राक्ट जो है वो नहीं होगा अगार्वाइस आप अगर अगर कंडेशन फूर्फिल करैंटे नहीं में होकत आपका हो जाएगा कंट्राइट क्लॉठ Lum under a contract of sale of the property in the goods is transferred from the seller to the buyer आपका contract of sale के अंदर आपकी जो property है, goods जो है, वो transfer हो रहे है from the seller to the buyer, the contract is called sale, ठीक है? आपका contract हुआ, property transfer की गई from seller to the buyer, sale हो गया है बट जहां पे आपका transfer जो है, वो आपका future में कभी take place होगा future में होगा या फिर कोई condition fulfill करने के बाद होगा तो वहां पे हम कहते हैं कि यह है agreement to sell दोनों के बीच में difference बस इतना सा है कि अगर आपका contract के अंदर transfer हो गए goods अभी, तो sale हो गई है पर अगर transfer future में आप कभी करोगे, मालो future goods है future में कभी transfer करोगे या conditional contract है किसी condition के fulfill होने के बाद आप transfer करोगे goods तो वहां पे हम कहेंगे कि यह जो है आपका agreement to sell है कोई भी agreement जो है agreement to sell वो sale तब बनता है जब time आपका elapse कर जाता है या conditions जो है वो fulfill हो जाती है subject to which जो property है वो आपकी transfer हो जाती है agreement to sell simply आपका जो है sale बन जाएगा जब आपके goods जो है वो अब जो है manufacture होगे जो भी time given था कि इतने time में करने वो आप्स कर गया है या फिर जो condition लिखी थे कि आपको यह करना पड़ेगा उसके बाद सेल होगी तो वो condition फुल्फिल होगी है तो अब आपका agreement to sell जो है वो sale बन जाएगा नेक्स हमारे पास है section 5 जो की बात कर रहा है formalities of the contract की formalities of the contract के अंदर हमारे पास है कि contract of sale जो है वो कैसे होगा आपका किसी भी normal contract की तरह आपका एक offer होगा to buy or sell the goods ठीक है offer आपका buyer भी दे सकता है seller भी दे सकता है offer होगा to buy the goods or to sell the goods at a certain price और उस offer का अगर buy करने का offer है तो seller उसको acceptance देगा और अगर sell करने का offer है तो buyer उसको acceptance देगा तो आपका offer होगा किसी price consideration के लिए money consideration के लिए और उसका acceptance होगा जैसे आपका normal कोई भी contract होता ICA के अंदर वैसे ही offer acceptance consideration यहां पर हम देखेंगे जो contract है उसके अंदर provide हो सकता है कि immediate delivery होगी goods की या फिर आपका immediate payment होगा price का या फिर दोनों होंगे या फिर delivery या payment होगी installments के अंदर या आपका delivery या payment या दोनों ही postpone होंगे ठीक है क्या क्या देखा हमने contract के अंदर या तो आप बोल सकते हो कि अभी के अभी आपको goods deliver करने हैं लेट से हमने का 50 kg राइस जो है वो 1000 रुपीज के लिए दी जाएगी ठीक है अब यहां पे लेट से seller ने offer दिया 50 kg राइस 1000 रुपीज के लिए आपके बायर ने इसको accept कर लिए ठीक है आपका offer हो गया acceptance हो गया आपका प्राइस भी हो गया अब या तो आप कह सकतो कि अभी के अभी 50 kg चावल आप डिलेवर करके जाओ या फिर आप कह सकते हो कि अभी के अभी 1000 रुपे तुम इंस्टॉल्मेंट में हो सकती है कि मैं एक किलो करके या दस-दस किलो करके चावल आपको दूंगा तो 10 किलो के इसाप आप जो है मुझे 200-200 रुपे करके दे दीजेगा पैसे तो इंस्टॉल्मेंट के अंदर भी आपकी हो सकती है डिलिवरी या पेमेंट या फिर हम यह कह सकते हैं कि डिलिवरी या पेमेंट या दोनों ही पोस्पोन हो सकते हैं ठीक है तो यहां पर हमारे पास यह कुछ अलग अ इन फोर्स आपका कॉंट्राइक्टा अव जो है वह आपका या तो राइटिंग में हो सकता है रिटेन हो सकता है रिटेन हो सकता है या फिर इंपलाइड हो सकता है from conduct of the parties चीक है यहां पर जरूरी है आप कि कंड़क्ट कैसा होना चाहिए ordinary course of business में अगर आप एक व्यक्ति से हर महीने 50 kg चावल 1000 रुपए के लिए रहे कहीं पर भी आपने अपने कंड़क्ट से ऐसा नहीं जहता है कि अब आप नहीं लोगे तो वहां पर हम कह सकते हैं कि इंप्लाइड कॉंट्राक्ट जो है आप दोनों की बीच में था प्रपर रिटन भी हो सकता है सिर्फ हमने आपस में बातचीत करी उससे भी हो सकता है अंदर और कोई कंडिशन लगा रहे हो कि हमने लिखा है 50 kg राइस फॉर 1,000 रुपीज पर वर्ड अफ माउट से हमने का पार्टली पेमेंट कर देना तो यह भी हो सकता है या फिर आपके कंड़क्ट से इंप्लाइड हो सकता है पर चैंशन 6 बात कर रहा है आपकी सब्जेक्ट मेटर और ओकंट्राइक की जोकी आपके गुद्ज हैं तो यहां पर आपका सेक्शन सेक्स कह रहा है कि गुद्ज जो है जो कि काई खकृत कर रहे हैं जिस भी चीज कैसे जो सकते हैं जो कि जो seller है उन्हें यह तो ओन करता है या पूसेश करता है ठीक है ownership है या possession है seller के पास वह या फिर आपका वह future good है ठीक है या तो अभी के भी एक्जिस्ट कर रहा है या seller उसको ओन या पोजस्ड करता है या फिर future है मतलब बाद में कभी आपका seller जो है उस गुड को manufacture करेगा प्रोड्यूस करेगा या फिर एक्वायर करेगा सेकिंड ग्लॉस कह रहा है कि देयर में भी a contract of sale of goods with accusation of which by the seller depends upon a contingency which may or may not happen आपका ऐसा भी contract of sale बन सकता है जहां पर आपका accusation of which by the seller is dependent upon a condition a contingency कि अगर ऐसा होगा तो मैं यह तुम्हें बेचूंगा या ऐसा नहीं होगा तो मैं तुम्हें यह बेचूंगा तो वो इवेंट वो आपका जो है इवेंट हो भी सकता है और आपका वो प्रेजंट नहीं भी हो सकता है तो इस अ कंटेंजेंसी थर्ड क्लॉस कह रहा है जो आपका जो contract of sale है जो की seller परपोर्ट कर रहा है तूद एफेक्ट जहां पर present sale है future goods की वहां पर contract operates as an agreement to sell the goods मतलब आपने contract of sale कर है seller के साथ अब जो goods है प्रेजंट में हो रही है सेल किसकी future goods की लेट से आपने खेत में चावल होगा रहे हैं आप कहने है कि दो हफते बाद यह चावल काटे जाएंगे तो आप अगर अभी सेल कर रहे हो future goods की future में वह जो है है आपके produce होंगे तो उन गुद्स की जब प्रेजंट सेल आप कर रहे हैं तो आपका जो contract है इट विल ऑपरेट अग्रीमेंट तूसल द गूर्ट ठीक है सेल की तर ऑपरेट नहीं करेगा अग्रीमेंट तूसल की तर परेट करेगा क्योंकि यह आपके कैसे goods है future goods है ठीक है नेक्स्ट हमारे पास है section 7 जो की बात कर रहा है कि अगर जो आपके goods हैं वह contract बनने पहले ही perish हो जाते हैं अब आप मान लीजिए जिन पचास किलो चावल के लिए goods के लिए आप बात कर रहे हैं कि हम इनका contract करेंगे contract sign करने से पहले ही वह चावल जिस लॉरी में थे वह खाई में गिर जाती है या जिस वेर हाउस में आग लग जाती है बेसिकली जो goods हैं वो destroy हो गए हैं वो goods perish हो गए हैं अब यहां पर जो आपका contract of sale था इस specific good के लिए अगर वो good ही destroy हो गया है before making the contract तो वो contract आपका void होता है ठीक है अब यहां पर अगर seller को knowledge नहीं है seller की knowledge के बिना यह हो गया तो वो contract आपका void होता है ठीक है जब contract हो रहा था उस समय से पहले अगर वो हो गए perish या ऐसे damage हो गए कि अब उन्हें हम बोली नहीं सकते कि यह वो original good है आपका कच्चा चावल आग में जल गया हमारे पास जो बचा उसे हम चावल कहे ही नहीं सकते हैं तो उस case में contract आपका क्या हो जाता है ठीक है वो contract आपका exist नहीं करता है अब आपका जब subject matter जो है contract का वो ही नहीं है वो आपका object exist ही नहीं करता है आपका जिस समय contract हो रहा था हमारे seller को पता ही नहीं था कि वो good अब exist नहीं करता है तो वह contract आपका कभी form होई नहीं सकता था तो it is void second हमारे पास यहां पर section 8 के अंदर बात हो रही है कि goods आपके sale से पहले perish हो गए पर agreement of sell आपका हो गया था हमारा agreement to sell आपका बन गया था पर sale अभी हुई नहीं थी agreement to sell में sale कैसे बनता है जब आपका जो भी contingency थी या goods से वो आपके जब sale की तरह transfer हो जाते तब हम कहते हैं sale हो गई तो transfer नहीं हुआ है पर agreement to sell हो गया था जहां बर भी agreement to sell है किसी specific good का और agreement to sell करने के बाद आपके goods without any fault on the part of seller या buyer बायर या seller की बिना किसी गलती के let's say again 50 kg चावल के लिए agreement to sell था आपका वो agreement to sell खेत में आग लग जाती है ओले गिर जाते है पूरी फसल बरबाद हो गया था पर sale नहीं हुआ है transfer नहीं होए थे goods यहां पर कोई fault नहीं है seller या buyer की obviously ओले अगर गिरे बरसात बहुत होगी कोई हमारी fault नहीं है यहां पर आपके goods perish करते हैं या damage होते हैं तो आपका agreement जो है वो avoid हो जाता है ठीक है आपका यहां पर buyer के ओपर कोई risk नहीं आता यूज्वली जवाब का sale हो जाती है आपकी sale होने के बाद मान लीजेए आपके हाथ में अभी समान नहीं आया है seller ने का मैं अपने घर से लॉरी भेज रहा हूं तुम्हारे घर पर समान भेजने के लिए सेल हो गया है यहां पर अगर लॉरी में कुछ दिक्कत हो जाती है समान भायर तक पहुंचने से पहले खतम हो जाता है परिश हो जाता है खराब हो जाता है तो हम कहते हैं कि बायर की complete liability है seller की कोई liability नहीं है बट आपका इस केस के अंदर जहां पर agreement to sell हुआ है पर सेल नहीं हुई है और seller या buyer दोनों की ही गलती नहीं है बट आपके goods जो है damage हो गया है तो वहां पर agreement जो है आपका avoid हो जाता है ठीक है वह agreement को आप enforce नहीं करवा सकते frustration of contract की doctrine के अंदर यह avoid हो जाता है नाव वी हाव अनफ ताइम तो डिसकॉस सेक्शन नाइन और यहां पर जो भी प्राइज होगा किसी गुड़ का 50 kg चावल के 1000 रुपे ही क्यों होंगे यह हम कैसे करते हैं कैसे हम डिसाइड करते हैं कि हजार रुपे का मिलना चाहिए तो यहां पर जो भी प्राइज होता है आपका प्रास का कॉंट्राक्ट अफ सेल के अंदर वह यहां तो कॉंट्राक्ट में फिक्स कर दिया चाता है ठीक हैं कॉंट्राक्ट में फिक्स कर दिया आपने या फिर आपने उसको छोड़ दिया है कि हम बाद में कभी उसको fix कर लेंगे in any manner that has been agreed to और maybe determined by course of dealing between the parties ठीक है या तो आपने अभी के अभी contract में लिख दिया कि 50 kg चावल 1000 रुपे के मिलेंगे या फिर आप कह सकते हो कि हम बाद में decide कर लेंगे चावल देखने के बाद quality देखने के बाद यह सब देखने के बाद में decide कर लेंगे बाद में agree कर लेंगे या फिर हम उन्हें determine करेंगे by the course of dealing between the parties दोनों parties के वीच में कैसी dealing है कैसा relationship है कैसा conduct है उनका उसके हिसाब से हम determine कर लेंगे जहां पर प्राइज आपका determine नहीं होता in accordance with the for going provisions इस provision के हिसाब से अगर price determine नहीं हुआ है तो बायर जो है वो seller को एक reasonable price पे करता है उन goods का जो भी average price है market में let's say 50 kg rice का उस quality का उस राइस का उस ब्राइड के राइस का market rate 950 रुपीज है या 1050 रुपीज है तो जो भी reasonable price होगा जो market price आपका होगा वो जो है मिल जाएगा यहां पे अब reasonable price क्या है reasonable price is a question of fact question of fact है जो की dependent है on the circumstances of each and every case हर केस में किस तरह का चावल है किस ब्राइंड का है वो चावल वो कहां होगा है क्या market rate क्या हुस चावल का ठीके इन सब अलग अलग चीजों के ऊपर डिपेंड करता है आपका क्या होगा आपका reasonable price so this is how you ascertain price of any goods so we are done with today's class thank you so much for attending the class you may leave now you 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 you